देश की राजधानी दिल्ली के निजी स्कूलों में फर्जी एड्मिशन का नया मामला सामने आया है स्कूलों में गरीब तपके के बच्चों के लिए आरक्षित कोटे, EWS यानि की एकॉनोमिक वीकर सेक्शन में अमीरों के बच्चों के एड्मिशन खुले आम हो रहे हैं जहां एक ओर दिली सरकार ने गरीब और होलहार बच्चों के लिए सभी निजी स्कूलों में 25 फीसद EWS कोटे को रखा है वहीं अमीर लोग गरीबों के हग पर डाका डाल कर उन स्कूलों में अपने बच्चों का एड्मिशन करा रहे हैं आज हम वंदे मात्रम में इसी मुद्दे पर बाचीत करेंगे और खास मेमान हमारे साथ जुड़े हैं हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में आर्सी जैन सहाब जो कि अध्याक्ष है डेली स्टेट पब्लिक स्कूल मेनेजमेंट एसोसियेशन के साथ ही हमारे साथ है अशुक अगरवाल जी जो की वरिस्ट अधिवक्ता है मधू किश्वर जी भी हमारे साथ जोड़ी होई है समाजी कारे करता है और जोती सिंग जी भी है हमारे साथ जो कि कॉंग्रिस के लीडर है और इन सब मेहमानों के बीच हमारे साथ हमारे चैनल के रेसिडेंट एडिटर मुकेश कुमार जी भी है सबी से हम चर्चा करेंगे कि आखरकार गरीबों का हक क्यों मारा जा रहा है तो EWS कोटे के तहट आर्थिक रूप से कमजोर तपके के बच्चों को स्कूलों में एड्मिशन मिलता है और आपको ये भी बता दे कि ये कोटा देश के सभी नीजी स्कूलों में मिलता है लेकिन गरीबों के लिए आरक्षित इन सीटों को शिक्षा के दलालों ने फर्जी एड्मिशन कराने और उससे पैसे कमाने कर जरिया बना लेते हैं आई आपको दिखाते हैं अपने इस खास रूपोर्ट में दिल्ली में पबलिक स्कूलों में खुले आम EWS कोटे में फर्जी एड्मिशन का मामला सामने आया है दिल्ली के स्कूलों में गरीब तपके के लिए आरक्षित कोटे EWS यानि Economically Weaker Section में अमीरों के बच्चों को एड्मिशन खुले आम हो रहा है जी हाँ, हरानी की बात ये है कि अमीर लोग गरीबी का प्रमारपत बनवा कर स्कूलों में अपने बच्चों को एडमिशन करवा रही है EWS कोटे के तहट आथिक रूप से कमजोर तपके के बच्चों को स्कूलों में दाखला मिलता है इस गोलक धंदे में स्कूल अभिभावक और दलाल तीनों की मिली भगत होती है पैसा फे को स्तमाशा देखो की तर्ज पर पूरा खेल चलता है फर्जी प्रमार पत्रों के जरिये EWS कोटे के लिए जरूरी कागजातों की कमी पूरी कर ली जाती है दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच पुले मामले की जाज कर रही है अब तक साथ लोगों की गरफतारी हो चुकी है और स्कूल प्रबंधकों को नोटिस भेजा जा चुका है इस सलसिले में DPS स्कूल, Rion International स्कूल, Scent Mark स्कूल, MK Baggeria स्कूल, APJ स्कूल और Lancer Convent स्कूल जैसे बड़े स्कूलों के नाम हैं जहां क्राइम ब्रांच ने छापे मारी की कारवाई की है दिल्ली में रहने वाले हर एक माबाप के खुआईश होती है कि उनका बच्चा भी एक बड़े स्कूल में शिक्षा ग्रहन करें गरीबी और मुफलिसी होनहारों के भविशे में बाधा ना बने इसी के लिए सरकार ने EWS की शुरुआत की थी लेकिन आज जो EWS का हाल है जो 25 फीसद सीटे बच्चों के लिए हुआ करती थी वो भी उन्हें नसीब नहीं हो रही है आज हम इसी पर चर्चा करेंगे और शुरुआत मैं सबसे पहले कारेकरम की करना चाहूंगी आरसी जैन सहाब से सर आपके रिस्पॉंसिबिल्टी बनती है इसलिए सवाल उठना बहुत जरूरी है कि सीटे जो थी गरीबों के लिए हैं और शिक्षा ले रहे हैं महाँ पे आमीर पहले तो मैं आपको एक बात जानकारी में दे दूँ कि जब ये EWS शुरू हुआ था चाहिए वो RTE के तैट वाओ चाहिए इससे पहले जो दिल्ली में DDA से जो लैंड मिली है उसमें होता था मेरा आज भी आपके माद्यम से ये चैलेंज है कि जितने भी दिल्ली में आज तक EWS में दाखले हुए हैं मैंने हर चैनल पर ये बात करी ये तो SDM के ऑफिस से जिस परकार से फरजी सर्टिवेट इशू किये जाते हैं डलाल जिस परकार सिमा गुमते हैं पिछले 8-10 सालों से मैं बराबर इस बात को उठाता रहा हूँ कि जिन लोगों को ये मिलना चाहिए तो उनको नहीं मिला 90% दाखले जितने भी होते हैं उनमें ऐसे फरजी होते हैं सरकार की पहले तो और दूसरा ये है कि सरकार ने जो एक भेद पैदा कर दिया है कि जनरल कैटेगरी के लिए एक लाग रुपे की पारिवारी की इंकाम होनी चाहिए S.C.S.T. के लिए चाहिए एक करोड रुपे रोज की भी आमधनी उसकी है वो EWS में दाखला लेगा और OBC के लिए 4.5 लाग की लिए पिट है तो पहले तो सरकार की अपनी पॉलिसी गलता है अगर आपको EWS एकनोमे के लिए वीकर सेक्शन का अगर आप इसको नाम देते हैं आँ जो हम लोग डिसकस कर रहा है यह पॉलिसी पहर नहीं डिसकस कर रहा है क्योंकि यह डिसकसर ना इस वात को लेके है कि EWS कोटे का कैसे दूरुपयोग हो रहा है इस तरीके से फर्जी तरीके से सीट कोटे की बेची जारी है और जो पैसे वाले लोग हैं वो इस कोटे का इस्तेमाल कर रहे हैं और आपने जो कहा जो दाई जो आपके या बाई जो काम करने के लिए आती है उसका इंकम भी एक लाग से जादा है बिल्कुल सही है ये एक अलग मुद्धा है कि अब क्राइटेरिया किस तरीके से चेंज कि तेनोंदोशी है इस पर हम चर्चा कर रह रहे हैं और इसकूल का फक्ष हम जानना चाह रहे है किया धी सक्त हो जाए bund आख मुद्ध कर रह सकता है क्या इसकूल की मिली भागत के बिना ये संभाव है कि एक कोटे की सीट को फ सामने आजगा इस से तो मैं सहमत नहीं हूँगा कि जो बच्चा किसी भी स्कूल में अपलाई करता है पहले एक किलोमेटर तक का जो बच्चा है स्कूल के आस पास का उसके बच्चे को दाखला देना है और उसके लिये भी बकायदा उस बच्चे का उसको इन्फॉम किया जाएगा, उसको बुलाया जाएगा, उसको पेरिंट्स को दो गौर्वम्नट के अधिकारी होगे, उनके सामने उन सभी बच्चों के नाम मटके में डाले जाएंगे, उसमें से वो नाम निकालेगा, एक बच्चा निकाल और बाकाद उसकी वीडियोग्राफी बनेगी तो अगर इस इतने प्यूरीफाइड सिस्टम के बाद भी अगर कहीं गड़बड़ी हुई है तो मैं इस बात से इंकार नहीं करूँगा कि इसमें कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं उस बाल में एक ही बड़बड़ी ह इस बात की जानकारी कौन देगा इस बात तो पड़बड़ी निकाल लेते हैं लेकिन उस पे एक ही नाम के पचास पड़बड़ी जाये तो उसके लिए जो अभी बावाक और जो अधिकारी वहां पर इस काम की जिम्मेदारी जिनकों इसमें स्कूल की मिली वगत के भी नही मैं आपकी बात से सहमत हूं पर इसमें कहीं ना कहीं हमें एक विजलेंट उसकी तरह से यहां भी ज्यान देना पड़ेगा कि जब आपके सामने मटके में नाम डाले जा रहे हैं उसका या तो एक तरीका है कि जो भी पेरेंट्स वहां पे अविलेबल है खाली उनके नाम डा किश्वर जी आप किसको जिम्मेदार मानती हैं और किसकी जवाब देही तेह होनी चाहिए देखे मैं थोड़ा लकीर से हट कर इस समस्या के जड़ तक जाना चाहती है उसकी तेह तक जाना चाहती है करप्शन और इस किसम के स्कैम्स नहित हैं जब आप स्केरसिटी आर्टिफिशल स्केरसिटी पैदा करते हैं आज के दिन ऐसा क्यों है कि स्कूल खोलना एक प्राइवेट स्कूल खोलना इतना मुश्किल है एक कारगिल वार जीतना जितना मुश्किल नहीं होगा क्यूंकि लाइसेंस कोटा राज आखरानी से आप को स्कूल खोलने के लिए लाइसेंस नहीं मिलेगा पुलिटिकल कनेक्शन हो, घूस खोरी हो, फला धिमका हो और इसके वज़े से स्कूलों की कमी है और जब कमी होगी, स्कैसिटी होगी तो जाहिर है कि करप्शन होगी अब किसी भी परिवार का मन, हर परिवार का मन करता है कि मेरा बच्चा अच्छी स्कूल में पड़े सबसे बड़ा स्कैम तो ये है कि सरकार प्राइवेट स्कूलों पे ये थुप रही है कि वो economically weaker sections को अच्छी शिक्षा दे मुझे ये बताईए सरकारी स्कूल इतनी बड़ी तनखाएं दे रहे हैं आज के दिन तीचर्स को वहाँ क्यों इतनी नलाइक स्कूली शिक्षा है कि free uniform है, free meal है, सही है धिमका, free time jam फिर भी लोग सरकारी स्कूल में शिक्षा नहीं प्राप्त कर रहे हैं इसके लिए private schools के पीछे मारा मारी है हमारे किसी पड़ोसी मुल्क में देख लीजे स्री लंका में देख लीजे, Thailand में देख लीजे एशिया के कितने और देशों में देख लीजे कहीं सरकारी स्कूलों की ये बदहाली नहीं है अगर सरकारी स्कूल, वो सबसे बड़ा स्कैम है कि आप इतनी तंखाएं दे रहे हैं करोणों अर्बोर रुपया खरज कर रहे हैं और आपके स्कूल में सरकारी स्कूल के बच्चे भी सरकारी स्कूल में जाना नहीं चाहते बिलकुल अभी पंजाब का भी मामला जो आप पोड़ी सहम है तो आप से अभी पंजाब में जो इसको मामला आया है पंजाब के स्कूल के टीचर की जो बात आई है कि वोने खुद रिपोर्ट लिखने नहीं आ रही थी लेकिन आप में अभी ये बात कहीं जो सरकारी स्कूल का एस्टेंडर सरकारी स्कूल में बच्चे क्यों नहीं आते हैं लेकिन दिल्ली का आख रहा है दिल्ली में तो 60% जो स्टुडेंट हैं वो सरकारी स्कूल में पढ़ रहें कि वोन 40% बच्चे ही जो है प्राइवेट स्कूल की तरफ है प्राइवेट स्कूल की तरफ है वो कम टीचर्स को तनखा देते हैं बहुत कम देते हैं फिर भी वह पढ़ाई हो जाती है अच्छी खासी तनक्वाइं दे के भी सरकारी स्कूल कामने की यह सबसे बड़ा स्काम है दूसरा आप क्यों नहीं खुलने देते छूट दे देते आसानी से स्कूल कोई अच्छा खुल सके क्यों हमको पुलिटिकल पेट्रोनेज की जरूरत हो स्कूल कोईने के लिए लाइसंस नहीं मिलता जैसे गुजराथ सरकार ने एक फ्रांस्पेरन प्रोसीजर बना दिया था प्राइविट स्कूल और कॉलिज कोईने का सारा ओनलाइन अप्लिकेशन है क्राइटिरियास पश्ट है तो सारा ब्रष्ट सिस्टम खतम हो गया एक जटके में वो सिस्टम अगर आप लागू करें तो जो डिमांड और स्कूल के पीच में खाई पैदा कर दी है सरकार ने तो अगर डिमांड कम है ज्यादा है और सप्लाइ कम है तो ब्रष्टा चार होगा चाहे वो ट्रेंट टिकेट हो चाहे वो स्कूल की एक मिशन हो बिल्कुल सही का आपने आपका आप जोना जाएट साल लाई है इसकूल खोलने पे राइट टु एजुकेशन एक्ट में सजन करते हैं जवार पिसीवी चीज़् का इस देश में या इस समाज में जब आप कॉर्परोटाइजेशन करते हैं उसका बजारूपन करते हैं तो वहाँ पर ये करप्सन और धांग्रेवाजी होनी है जहां तक आप बात कर रहे हैं कि मदुकिस्वर जी जो बात कर रहे हैं तो राइट तो एजुकेशन एक्टी खराब है उसको ख़तम करना चाहिए इसको मैं नहीं मानता आप जिस देश में इतनी गरीवी है इतनी पुवर्टी लाइन के नीचे लोग रह रहे हैं आप उसको बोलते हैं राइट तो एजुकेशन एक्ट को ख़तम कर दें आप अगर उसको भी कर दें तो लोग तो इसको लीज से पहले नहीं जाना चाहते थे जो एक महत्eme कांची जो नियम बना कि राइट आइट टो एजुकेशन और राइट टो फूड़ और इसको आप नकार में चक्ति है हाँ जहां तक सवाल यह है कि जो प्रावधान बनाएगे, उस प्रावधान को क्यों नहीं लागु हो पा रहा है, उस प्रावधान में क्या कम्यार है। मैं आपको एक एक्जाम्पूल देता हूँ, एक कस्तुर्वा गांधी बाली का आवास्य विद्यालेव है, जो मैं एक वार रूरल एविया में घुम रहा था, तो मैं देखा कि उस स्कूल में आठ से, छे से आठ क्लास तक के बच्चों को इकनॉमिकली विकर्ट सेक्षन के अ आपके रहे हैं जो अभी जो हाल के घटनाएं हो रही हैं, जिसमें की विकर्ट सेक्षन का हक मारा जा रहा है, मैं अभी पढ़ रहा था, आयम के कुछ छात जो अपना रिसर्च किया है, उसमें बहुत से बिंदों पर सरकार को और अड्मिशेशन को देखना होगा, और अभ अभव है ही नहीं, इसमें अभिवावत और अड्मिशेशन और सरकार तीनों को एक दम एक दूस्ट दूस्ट होकर सामरे आना होगा, अपने बच्चों के भविस्ट को लेकर, आप ये एकनॉमिकली विकर सेक्षन और पैसे वालों का जो ये दूलिया है, इस पर ये बहुत बड़ी बहुत की जवरत है, लेकिन जोती जी सवाल ये खड़ा होता है कि EWS को सोशल वेलफेल स्कीम के तहर शुरू किया गया, ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि प्रशन चिन तो आपके दूरा जो योजना शुरू की गए थी EWS के उस पर है कि परपस जो था वो पूर आप उसको जाने ही नहीं देना चाहते हैं, आप स्कूल में रहने ही नहीं देना चाहते हैं, दाय के बच्चे को अपना नौकर ही बना के रखना चाहते हैं, आप जो आपके घर में काम करता है उसको काम ही करवाना चाहते हैं, ये सिती क्यों आप ये मान सिक्ता है, ये मान स आपके पास भी आएंगे हमारे साथ एक चोटा सा सवाल यह है कि यह जो 25% बच्चों को आफ फुरी सिप की बात करते है इसका बोज 75% क्यों उठारा है सरकार इसके लिए फंडिंग क्यों नहीं करती है बस मिन सवाल में राइए चली यह बात भी हम करेंगे अब इस पर कोटे के अधार पर फर्जी कोटी की बिक्री हो रही है इसमें एडिमिसन लेने के लिए जो परमान पत्र यूज किया जा रहे है स्टीम के यहां से जो है वो इनकम सार्टिफिकेट बनाया जा क्या आपको लगता है कि स्कूल की घुमी का जो है यहां पर आके खत्म हो जाती है अगर स्कूल भी अपने तरीके से इनिसियेटिव ले रहा है उसको लगे कि जो स्टुरेट हमारे यहां EWS कोटे में एडमिसन लिया है वो अगर BMW से स्कूल आ रहा है तो उस पे जाच होनी चा साफ एक जर्नलाइज स्टेट्मेंट दे रहे हैं कि 90% जो एडमिशन से हैं वो सब बोगस हैं पोस्ट हैं मैं बिल्कुल भी उनके साथ सहमत नहीं हूँ उनके पास कोई ऐसा डेटा भी नहीं है और अभी भी पुलिस जो इन्वेस्टिकेशन करें ना उसमें कोई बहुत ज ज्यादा नंबर हो लेकिन इतने नहीं हो सकते कि 90% जो है वो फर्जी हो तीसरी बात यहां कि मधुजी जो कह रही है कि सरकारी स्कूल की खश्ता हालत होने की वज़े से ये प्रॉब्लम है मैं उनके साथ सहमत हूँ लेकिन मैं मधुजी के साथ ये सहमत नहीं हूँ कि प्राइवेट स्कूल्स के अंदर पूरे देश के अंदर कुछ स्कूलों को छोड़कर बाकि सब प्राइवेट स्कूल्स के अंदर इस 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 प्राइवेट स्कूल्स सरकारी जमीन के उपर स्कूल्स हैं प्राइवेट स्कूल हैं उनके अंदर घरीब लोगों को जाना चाहिए गरीब लोगों को दाकला मिलना चाहिए बच्चों को और उसका परप्स यही था कि जो गैर बरावरी अमीर और गरीब के अंदर बढ़ रही है उसको कुस्तों कोशि में आया था और यह प्रॉब्लम वहां भी होती थी मैं सुनता रहता था लोगों से कि महां पर पैसे देके जो हैं चर्टिफिकेट बन जाते हैं पैसे देके औरीजिनल वदर सही स्टीम के सिगनेटर वाले भी बन जाते हैं और इस तरीके कि चीजे अभी पुलिस दे निका ल स्कूल के अंदर राइट एजूकेशन एक्ट के अंदर यह 25 परसेंट हो गया तो अभी मैं कुछ साल पहले एक टाइंस ओफ इंडिया के एक एडिटोरियल में पढ़ रहा था कि एक IPS ऑफिसर 75 परसेंट जो फीस चार्जिंग वाला वो होता है उसके अदर उसका दाखला ल अधरवाद साथ एक सवाल यहाँ पे और है जिस तरीके से 25 परसेंट जो इकनोमिकली वीकर सैक्शन के लिये रिजिया गया है सभी निजी स्कूलों में दिया गया है लेकिन जो निजी स्कूल वाले है मालिक जो चला रहा है उनके तरप सी यह कहा जा रहा है कि जमीन तों हम सरकार ने दी नहीं है, सुविधाएं तो सरकार हम दे नहीं रही है, जो भी चीजे चार्ज किया जा रहा है, कमर्सियली चार्ज किया जा रहा है, और फिर 25% सीट जो है, वो हमसे मांगी जा रही है, तो ये उनका हक नहीं है, ये जो है, उनके हक को मारा जा रहा है, क्योंकि स् जो प्राइवेट स्कूल को छोड़के, ऐसा नहीं है, सारे स्कूल खराब है, कुछ स्कूल सर्टेली बहुत अच्छे हैं, लेकिन अधिकतर प्राइवेट स्कूल के अंदर जो बिजनिस, एक मेकैनिजम शुरू हो गया है, बिजनिस वेंचर शुरू हो गया है, उसकी वज़ मजबूरी है, कानूनन मजबूरी है, कि इनको 25 परसेंट बच्चों को लेना पड़ता है, उसके अंदर सरकार इनको पैसे देती है, उसका रियम्बर्समेंट देती है, और आपको मैं बताना चाता हूं कि दिल्ली में तेरा सो रुपे परती बच्चे को दिया जाता है, पर यही सवाल में करने वाला था, कि एक ही स्कूल में दो क्राइटेरिया की हूं, सरकार अगर EWS कोटे के बच्चे के लिए पैसे दे रही है, तो जो समाने 75 परसेंट कोटे से जो बच्चे आ रहे हैं, उससे 5000 रुपे क्यों लिया जा रहे हैं, इस बात का जैन साफ जवाब द इसको को एक रिपोर्ट दिखाते हैं कि आकरकार ये धंदा कैसे चलता है और किसको इसका सबसे आदर फायदा हो रहा है, EWS कोटे के तहट स्कूलों में एडमीशन की शुरुआत दिल्ली सरकार ने साल 2011 में की थी, जिसके तहट इन सीटों पर उन बच्चों को जगा दलती जिनके अभी भावकों की सालाना आमदनी एक लाग से कम है, और चलिए अब आप में आपको कुछ ऐसे रसुगदारों की सूची भी दिखाते हैं, जिनोंने दिल्ली के निजी स्कूलों में EWS कोटे पर अपने बच्चों के एडमीशन करवाए हैं EWS Economic Weaker Section यानी आर्थिक रूप से कमजोर तपका, इसके शुरुआत दिल्ली सरकार ने 2011 में की, इसके तहट सालाना एक लाग से कम आए वाले लोगों के बच्चों के एडमीशन के लिए निजी स्कूलों में 25% सीटे आरक्षित की गई, लेकिन इस कोटे की सीटों पर गरीब और आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों की बजाय करोड़ पती और रसुपदारों के बच्चों को दाखला दिया जा रहा है स्कूल अभिभावक और दलालों की तिकड़ी इस गोरत धंदे को बखुबी अंजाम देते आ रहे हैं आए हम आपको बताते हैं कि कैसे इस कोटे का कतल कर करोड़ पती अभिभावक अपने बच्चों का दाखिला दलालों की जरी स्कूलों में करा लेते हैं इस कोटे में एडिमीशन के लिए आई और आवास प्रमाण पत्र की जरुरत होती हैं जिसे दलाल चुटकियों में बनवा लेते हैं फिर इस फर्जी प्रमाण पत्र के अधार पर स्कूलों में अभिभावक आवेदन करते हैं और फिर EWS कोटे के हग की हत्या कर रसुगदारों और करोडपक्यों के बच्चों का दाखिला ले लिया जाता है आईए हम आपको बताते हैं उन रसुगदार लोगों के बारे में जिनोंने बड़ी ही बेश्यर्मी से गरीबों के अधिकार मार लिये गाजबाद नगर पालिका के जोनल चेयर्मेन इब्राहेम मलिक ने अपने दो बच्चों का एड्मिशन दिल्शाथ गार्डन के ग्रीन फील्ड पब्लि स्कूल में करवाया दिल्ली प्रदेश कॉंग्रेस के सेकेटरी कुलदीब भाटी ने अपने दो बच्चों का एड्मिशन दिल्शाथ गार्डन के इसी स्कूल में करवाया वहीं दिल्ली नगर निगम के पारशत योगे शौदरी ने भी अपने एक बच्चे का एड्मिशन दिल्शाद गार्डन के ग्रीन फील्ड फब्रिस स्कूल में करवाया बीजेपी के पूर्फ जोनल चेयर्मेन सरदार सिंग फाटी ने भी अपने एक बच्चे का एड्मिशन दिल्शाद गार्डन के हंस राज समारक सीनियर सेकेंडरी स्कूल में करवाया तो वहीं RTI से मिली जानकारे के मताबिक पूर्फ पूरा के प्राइविट स्कूल में 88 में 68 आयप्रमान पत्र फर्दी मिले तो वहीं रोहिनी के हेलिटे स्कूल में 8 फर्दी आयप्रमान पत्र मिले तो वहीं रोहिनी के विकारस भारती में 9 फर्जी आय प्रमान पत्र मिले इस गोरत धंदे में दो तरह के दलाल काम करते हैं एक प्रमान पत्रों का जुगार करते हैं और दूसरा स्कूल प्रबंदन को मानेजमेंट का EWS कोटे पर फर्जी प्रमान पत्रों के जरिये डाखिला करवाते हैं ब्यूरो रिपोर्ट साधना नियूर तो इस रिपोर्ट हमने आपको दिखाई है सवाल तो सभी से बनता है जैन साथ से भी मुझे पूछना चाहिए लेकिन सबसे पहले मदु किश्वा जी से पूछना चाहूंगी मदु जी किसको जिम्मेदार मानती है हमारे सिस्टेम को पेरिंट्स को या फिर स्कूल एड्मिनिस्ट्रेशन को देखिए मैं आपको फिर उसी बात पर ले जाना चाहूंगी जब भी सरकार की नीतियां आर्टिफिशल स्केरसिटी करती हैं तो धांदली, धोखा धड़ी, फॉल्स सर्टिफिकेट्स ये हो गई कोटा सिस्टम जब आप करेंगे चाहे कास्ट बेस कोटा की बात को आप देख रहे हैं कि कास्ट सर्टिफिकेट्स भी किस तरह से आप बाजार में खरीज सकते हैं फर्जी कास्ट सर्टिफिकेट्स तो स्केरसिटी होगी, तो करप्शन होगी, धांदली होगी अगर ये राइट टू एडू एडुकेशन एक्ट की बजाए कानून पास होना चाहिए था ड्यूटी टू प्रवाइड क्वालिटी एडुकेशन एक्ट यानि सरकार अगर इतने करोणों अर्बों रुपया सरकार खरच कर रही है सरकारी स्कुनों पे तो उसको जिम्मेदारी बनती है वहाँ क्वालिटी एडुकेशन हो एक नर्सरी की एड्मिशन में आप बताईए दुनिया में और कौन सा देश है जहां पर ये हालत है मदो जी जैन साभ कुछ पुछाना चाहरा है क्यूं कमिया बनाई है आपने कुछ सवाल रखना चाहरा है मेरा सवाल यहाता है कि आपने जब राइड कुम stinks एक्ट बना था मदुखिस्वजी की चिता कुछ और है, उनका कहना है कि सरकारी स्कूल में क्वालिटी एडुकेशन नहीं है जिसकी वज़े से जो है वो चात्र इधर उधर भटक रहे हैं, अब कहीं भी जो प्राविटी स्कूल में जाएगा, प्राविट स्कूल में जो चल रहा है, स्केंड है इस रैकेट में क्या जमयदार है, चर्चा इस पर हुनी चाहिए, कि ये जो रैकेट पकड़ा अगया है, इसमें किसको जम्मधार ठधरा जाए हैं, बिल्कूल हम ज़काभी एसफिपर रहे हैं और कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, मैं इस बात से भी इंकार नहीं किया कर सकता, क्योंकि अगर कोई स्कूल कहीं गलती करता है, तो उसको बचाने के लिए मैं या नहीं बैठा हूँ. जैसे यहाँ पर एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आपना बाहरी लोगों की गलतियां बहुत निकाल रहे हैं, एक एक एक्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, मेरी अभी एक टीचर से बात हो रही थी, उन्होंने मुझे बताया कि एक दिन मैं एक बच्चे को रही थी, मैंनों इससे पूछा कि तुम समर्विकेशन में कहा गए थे, उसने पैरिस, यूरोप, लंदन का नाम लिया, जबकि वो एक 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 कोटे से आने वाला बच्चा क्या समर्विकेशन में पैरिस और यूरोप जा सकता है, तो क्या यहाँ पर बाहरी आप SDM को बोल रहे हैं कि SDM से एक चीज़ एक प्रूव होकर आई, क्या वहाँ पर टीचर की रिस्पोंसिबिल्टी नहीं बनती कि वो इसे क्रॉस चेक करे कहीं शिकायत करे और अगर इस शिकायत पर करवाई नहीं हो रही है, तो किसी और प्लैटफॉम पर जाकर आवाज उठा है, तो हमारे पास एक ऐसा प्लैटफॉम हमको मिलना चाहिए दिल्ली सरकार की तरफ से, डिरेक्टेट की तरफ से के वहाँ पर जाकर को उस बच्चे का नाम दर्ज कराए तो सरकार उसका वारिफिकेशन करे, ऐसा आज तक कोई प्लैटफॉम नहीं बना पाया, तो ऐसी इस कि तिमा आप स्कूल के जम्यदार कैसे चाह सकते हैं, आप आप जो है, डिरेक्टरेट अफ एडुकेशन में आप शिकायत कर सकते हैं, इसे अलेक्टेट की जरूत नहीं है, आप बताये, जो परिवार आज पैसा दे के भी उसको अच्छे स्कूल में नहीं शिक्षा मिल रह है, क्यों हो रहा है, क्योंकि प्राइवेट स्कूल खुलने पर भी आपने इतनी बंदेशे लगाई है, और राइट टू एडुकेशन एक्ट तो बिलकुल जंग छेर दी है प्राइवेट सेक्टर एडुकेशन पे, दो अजार चे में चार अजार स्कूल दिली में सीलिंग पर जाधे मैंनम झी, आपको बताते हैं, दो अजार चे में 4,000 दिली के स्कूल सीलिंग पैते हैं जो अपनी लैंड पर करते हैं, उनको हमने बचा पड़ी मुश्कित से लडाई जगडा करके, जी बिलकुल से लगाई है, तो थो अजार चे में चार अजार स्कूल सील करने गावर्ननस का ठेका उल चलूल फोरन फंडेड एंजियोस को दे दिया था और ये जो भी पॉलिसी कानून बनाते थे सौनिया गांदी की जो एने सी थी हर किसम का बेवकूफ वाहियात कानून इन्होंने थोपा है हमारे उपर और सब लोग क्योंकि उसके पीछे रेटलिक मौ को जाज़िकर करके आबाती ज़िद्ला घारा रहे हो जोडे जी बहुत दुर्भागेपूण है कि किस्वर्जी को मैं बहुत दिनों से सुनता रहा हूं एनका परसंसक भी रहा हूं लेकिन बहुत ही आज दुर्भागेपूण है कि जब ये बात कर रही है, जब समाज में लोग राइट एजुकेशन सारे बच्चे को हर समाज के हर सब्सक्राइब को पढ़ाने की कॉंग्रेस ने बात की सुनिया गांजी ने जब ये बात की तो उन्होंने क्या गलब किया कि आपके नौकर के आपके घर में दाई जो काम कर रही है उसके बच्चे को पढ़ना चाहि और वो हाई कोर्ट में उसको एक्सेट भी किया उसको अपराजी के रूप में उसको केस को चलाने के लिए उसका आप पास नहीं कर रहे हैं आप उस सिस्टम की बात को आप दिलग बोल रहे हैं जहां पर कि सुनिया गांजी ने समाज में हर लोगों को पढ़ाने की बात की और आप उसका तो कोई एक लाइम नहीं बोल रही है उनके उपर आप के एक बात नहीं बोला और जो श्रीवत सुनिया गांदी समाज में हर तप्के को ले को चलना चाहती थी जान की आप इस तो बोले हैं राकेटियर जोटीज बात बताई मुझे गलत है या सही है अगर हम बात कर रहे हैं कि प्राइव प्राइवेट स्कूल में ये धामनिक ूं हो रही है तो ठीक है लेकिन आप किसी सरकार को आप सरकार को किसी को जोती जी अब आप दूसरों को भी सुनेंगे जोती जी आप मुझे ये बताईए दो हजार जैन साब एक मिनट आपने क्या कोई गवर्णिंग बॉडी बनाई क्या कोई रेगुलेशन बनाया कि ये इसको टेक केर करेंगे कि जो 25 परसन के आपने बात किया वो जिनको अधिका है 25 परसन सीटों पर एडबिशन लेरे का क्या उन बच्चों को मिल रहा है अगर ऐसे नहीं हो रहा है तबी तो आज ये इतना बड़ा मामला हमारे सामने आया है क्या आपने सुरों रेगुलेशन के लिए कोई बैथर्टी बनाई थी दो साल से पुरे बाब ने सामने आ रह क्या है तो मेरा कहने का मलब है इसमें बहुत सारी चीजे इसको लागू करने से पहले आपको ये भी देखना चाहिए कि आपने बच्चों की संख्या सीमित कर दी कि 30 से ज्यादा बच्चे आप एक क्लास में नहीं पढ़ाएंगे आज मैं 40 बच्चे भी पढ़ा लेता तो इस पच्चे बहार निकले इनके लिए आपने जो सकूल नहीं बनाए जो 25 परषै drinks को और पब्सक्रों पहले ही जिनके उपड़ाने के लिए अपने बच्च को पढ़ाने के लिए ये सारी चीजे कम्या रहें जिनके ओपर हमें ध्यांदे हैं। इसमें एक टीचर की आज साथ जार पे बनती है। मैं आपकी बात जाओंगा। जैसाब मैं जब आपके पूरी बात पूरी कर लूँगी। इसमें प्रापर जांच करें। अगर वो सीरियस हैं इस सिशु में तो डेफिलिटलिस का फ्रापर इंक्वारी होना चाहिए। शुक अगरवाल जी आप बहुत देर से चुब भी बैठे हैं और आपने पूरी बात भी सही से सुनी होगी। बस एक लास कमेंट में आप से लेना चाहूंगी इसमें जिम्मेदारी हम किसकी तैक करें। स्कूल, SDM आफिस के भरोसे हैं, SDM आफिस पतानी किसके भरोसे हैं, ये फिलास साफ नहीं है। देखें एक तो मैं ये कहना चाहूंगा कि जैन साफ जो है ना हर अची चीज का विरोध करते हैं, राइट टु एजुकेशन एक्ट में जो 25 परसेंट का प्रोविजन बना वो एक हिस्टोरिकल है, हमारा कांस्टिटूशन गरीब और अमीर की खाई को खत्म करने की बात करत है, ये मुझे लगता है उस डिरेक्शन में है, और राइट टु एजुकेशन को अन्नेसरी यहां पर जो है ना क्रिटी साइंस किया जा रहा है, ये एक मिनिमम नॉम्स लेट डाउन करता है, सुप्रीम कोड ने भी इसकी तारीफ करी है, सुप्रीम कोड ने इसको काया कि र कि रिमेदारी है कि जब भी उनके पास किसी तरीके की कोई शिकायत आए, वो उसके उपर पूरा इंवेस्टिगेशन करें और जो भी दोशी है, चाहे वो स्कूल वाले हैं, चाहे कोई पेरेंट हैं, चाहे SDM के लोग हैं, जो भी लोग हैं उनके खिलाब कारवाई करनी चा कि ये सब कुछ हो सकता है, इसलिए काफी अमीर लोगों ने SDM के दफ्तर के साथ मिलकर, कुछ लोगों ने जो है, वो कुछ पेरेंट जो है, वो विचारे गरीब थे, वो कुछ जल्दी से सर्टिफिकेट देने थे, वहां जाके दलालों में उसका नतीज़ा है, कि एक सवाल ये खड़ा होता है, इसमें गलती किसी थी और उसका जवाब अभी तक हमको नहीं मिला है, स्कूल एड्मिट्रेशन की नेगलीजेंस की वज़े से मिला है, और सवाल बड़ा ये भी खड़ा होता है, कि क्या स्कूल की मनमानी नहीं तो हम इसे और क्या कहेंगे, और क् स्कूल की कंसाइंस के या फिर ये कहा जाए उनकी मर्जी के बिना क्या इस तरह का बड़ा रैकेट का खुलासा हो सकता था और इसी के साथ हम शुक्रिया करना चाहेंगे अपने तमाम महमानों का आशुक अगरवाल जी हमारे साथ जुड़े वरिश अधी वक्ता थे आरसी जैन साब जो की अध्यक्ष से डी-एस-पी-एस-मे के मधुकिश्वर जी हमारे साथ जुड़े और इसके अलावा जोती सिंग जी भी हमारे साथ जुड़े और मुकेश कुमार जी आप भी हमारे साथ जुड़े आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया इसके साथ हम शु दूसरे से कहा गनिमत है नवाज शरीफ साहब ने शराफत दिखाते हुए साड़ी ही भेज अगर टोपी भेज देते तो फिर तो भाईया बवाल हो जाता कॉंग्रेसी नेता प्रेस को संबोधित कर रहे थे पत्रकार ने राहुल गांधी के बारे में सवाल किया तो नेता ने कहा नो कमेंट बार बार नो कमेंट सुनकर परिशान पत्रकार ने फिर पूछा सुना है चुनावी हार कोट केस और इंकम टैक्स के नोटिस में उनकी नीन उड़ा दी है पत्रकार की बार बार सवाल पूछने की आदस से परिशान कॉंग्रेसी नेता बोले अगर इन सब बातों से यूवराज परिशान हो जाते तो क्या यूँही लोग सभा में चैन की न की नुड़ा दी है समझे मिस्टर पत्रकार योही नहीं मैं मैं बन जाता हूं रोज पहले केरन का छोड ढूंगे निकल जाता हूं धूप छाओ दिन रात की परवा किये बिना पढ़ता जाता हूं तब कहीं उस उम्दा अनुभाव को दुनिया तक पहुचा पाता हूं यूही नहीं मैं रजनी कंधा बन जाता हूं केश किंग आयरवेदिक तेल जो बना है सोला खार्थ आयरवेदिक तत्वों से रखे मेरे बालू का खयाल और पार्टवाव